दोस्तों, आज के इस video में हम सीखने वाले हैं Indian toilet proper seat fitting किस तरह से की जाती है, किस तरह शीट को फिट किया जाता है, किस तरह पी टाइप मुर्गी को फिट किया जाता है, किस तरह उसमें फ्लश वाल्व का कनेक्शन किया जाता है, शीट के आगे की ओर पीछे की ओर हमें कितनी जगह छोड़नी होती है दोस्तों, उसका लेवल किस तरह से करना होता है, ये सब कुछ आज के इस video में हम काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। इस video को देखने के बाद दोस्तों आप INDIAN TOILET SEAT काफ़ी आसानी से फिटिंग कर सकते हैं, उसमें फ्लश वाल्व का कनेक्शन काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक पी टाइप मुर्गा है, देख सकते हैं यहाँ पे रखा हुआ है, और एक सीट है। आज इसकी हमें कंप्लीट फिटिंग करना है। तो सबसे हमारे शीट फिट फिटिंग से पहले हमें पी टाइप मुर्गे को फिट करना होता है दोस्तों, उसका सेंटर निकालना होता है, उसका लेवल करना होता है। तो हम आज के इस video में पूरी फिटिंग सीखने वाले हैं। फिटिंग करने से पहले सबसे पहले हमें शीट की नपती करना होती है, क्योंकि हमारे पास जो शीट होती है वो इक्कीस इंच की भी होती है और चौबीस इंच की भी होती है। हमारे पास दो साइज़ की शीट होती है। तो हमारे पास दोस्तों यहाँ पे जो शीट है, सबसे पहले हमें इसकी नपती करना है, उसके हिसाब से हमें पी टाइप मुर्गे को फिट करना होता है। तो चलिए हम सबसे पहले शीट की नपती कर लेते हैं। यह हमारे पास जो शीट है दोस्तों बेल कंपनी की काफ़ी बेस्ट शीट है। यहाँ पे सबसे पहले हमें इसकी चौड़ाई को नाप लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास इसकी चौड़ाई है वो अट्ठारह इंची है, डेढ़ फीट की हमारे पास चौड़ी शीट है। अब इसी तरीके से हमें इसकी लंबाई को भी नापना होगा। यहाँ पे इसकी जो लंबाई आने वाली है दोस्तों वो दो फीट आने वाली, देख सकते हैं हमारे पास जो शीट की हाइट है, लंबाई है दोस्तों वो दो फीट है। और यहाँ पे इसकी हाइट की बात की जाए तो हमें यहाँ पे छत के हिसाब से इसके हाइट का भी ध्यान रखना होता है। यहाँ पे इसकी जो दोस्तों हाइट है वो एक फीट है और यहाँ पे छः इंच का हमारे पास मुर्गा है। तो टोटल हमारे पास जो इसकी हाइट होने वाली अट्ठारह इंच होने वाली है दोस्तों ऊंचाई। अब यहाँ पे हमें इस पी टाइप मुर्गे को इस टी में फिट करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे एक टी लगी हुई है जिसका एक कनेक्शन हमारे ऊपर के टॉयलेट की ओर गया हुआ है। अब यहाँ पे टी में हमारा जो मुर्गा है वो थोड़ा ढीला बैठ रहा है पी टाइप मुर्गा, तो यहाँ पे हमें एक पाइप के टुकड़े को इस तरह ज्वाइन कर देना है दोस्तों, ताकि हमारा जो पी टाइप मुर्गा बिल्कुल इसमें फिक्स ही बैठ देख सके और हमारी लाइन लीकेज ना हो। अगर ढीला बैठेगा तो हमारी लाइन यहाँ से लीकेज हो सकती है। तो यहाँ पे हम इस तरह से एक पाइप का टुकड़ा ज्वाइन कर देते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास जो पी टाइप मुर्गा है वो बिल्कुल सही से फिक्स बैठा हुआ है। अब यहाँ पे हमारे पास जो पी टाइप मुर्गा है दोस्तों, हमें यहाँ पर जो टॉयलेट बना हुआ है इसको सेंटर में फिट करना होता है। हमारी जो शीट होती है इसको सेंटर में फिट करना होती है और इसकी जो लंबाई चौड़ाई दोस्तों आप शीट के हिसाब से इसकी नपती कर सकते हैं। अब यहाँ पे पी ट्रैप मुर्गे को सबसे पहले तो हमें यहाँ पे इसका लेवल का काफ़ी ध्यान रखना होता है। यहाँ पे इसके हमें यहाँ सेंटर में इस पी ट्रैप मुर्गे को फिट किया है और इसकी जो यहाँ पे इसका लेवल की है, हमें यहाँ पे एक लेवल टेप है हमारे पास दोस्तों। यहाँ पे पी ट्रैप मुर्गे का जो मेन काम होता है वो इसके लेवल का होता है। अगर आप इसको बाका फिट करेंगे तो हमारे जो टैंक की बदबू है वो इस पी ट्रैप मुर्गे से आ सकती है। आप इस तरह से इसका टेप से भी लेवल कर सकते हैं और आपके पास टेप ना हो तो आप इस तरह से उसमें पानी डाल दें, आप इसका पानी से भी काफ़ी लेवल कर सकते हैं दोस्तों। देख सकते हैं हमारे पास जो पी ट्रैप मुर्गे का लेवल है ये पानी बिल्कुल इस तरह से भरा हुआ होना चाहिए, कहीं से भी खाली नहीं होना चाहिए, ढाल में नहीं होना चाहिए। और आपका पी ट्रैप मुर्गा ढाल में होगा तो हमारी जो टैंक की बदबू है वो इस पी ट्रैप मुर्गे से हमारे टॉयलेट में आ सकती है। तो आपको उसका लेवल का काफ़ी ध्यान रखना। आप इस तरह से आपके पास आपके पास टेप हो तो आप टेप से भी इसका लेवल कर सकते हो। अगर इस तरह से आपके पास लेवल टेप ना हो तो आप पानी से भी इसका लेवल कर सकते हैं दोस्तों। देख सकते हैं हमारे पास जो पी ट्रैप मुर्गा बिल्कुल लेवल में फिट हुआ है।
अब यहाँ पे इसके पी ट्रैप मुर्गे को फिटिंग करने से पहले यहाँ पे हमें सीमेंट को लगाना देख सकते हैं यहाँ पे सीमेंट का माल बना हुआ है दोस्तों, बालू रेत का। तो यहाँ पे हमें इसको मजबूत फिट करना होगा दोस्तों, ताकि हमारी जो सीट के वजन आने पर हमारा पी ट्रैप मुर्गा कहीं से भी हले नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे जो पी ट्रैप मुर्गे का राइट साइड जो गैप है, वहाँ पे आपको इस तरह सीमेंट का मसाला लगा देना है दोस्तों, जिससे हमारा जो पी ट्रैप मुर्गा है काफ़ी मजबूत फिट होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो पी ट्रैप मुर्गा है सीमेंट से हमने फिट कर लिया। अब यहाँ पे आप राइट साइड जो गैप देख रहे हैं, खाली गैप देख रहे हैं, यहाँ पर आप इस तरह से कुछ भी मटेरियल वगैरह डाल सकते हैं। यहाँ पे हमें फ्लश का कनेक्शन भी करना होगा दोस्तों। यहाँ पे हमें एक फ्लश के लिए वाल्व छूटा हुआ है, देख सकते हैं कनेक्शन छूटा हुआ है एक इंच का। अब यहाँ पे हमें इस पी ट्रैप मुर्गे के ऊपर इस शीट को रख के देख लेना है। यहाँ पे हम इसको अच्छे से इसको जमा लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे इस पी ट्रैप मुर्गे को। अब देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो शीट है वो काफ़ी नीचे की ओर जा रही है दोस्तों, हमें इसकी हाइट को थोड़ी ऊपर की ओर करना होगा। तो यहाँ पे अगर आपको इस तरह से हाइट की कोई कम पड़े तो आप इसको शीट को थोड़ी ऊपर की ओर भी कर सकते हो। उसमें यहाँ पे दोस्तों दो फ़ायदे होते हैं, एक तो आपकी हाइट भी बढ़ जाएगी, दूसरा हमारे पास जो हम जो टॉयलेट में जाते हैं तो कई बार हमारी जो गंदगी वगैरह है वो पी ट्रैप मुर्गे में बाहर की ओर से बिल्कुल क्लियर दिखती है दोस्तों। तो आप उसको गंदगी को छुपाने के लिए भी एक पाइप का टुकड़ा शीट में ज्वाइन कर सकते हैं। देख सकते हैं हमारी जो शीट है वो काफ़ी नीचे की ओर है। तो अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, हमें शीट को थोड़ी ऊपर की ओर चार इंच ऊपर करना है। तो यहाँ पे हमें एक पाइप के टुकड़े को ज्वाइन करना होगा शीट को ऊपर करने के लिए। तो उसको ज्वाइन किस तरह से करना है दोस्तों, वो भी आज की इस video में हम बताने वाले हैं आपको। यहाँ पे हमारा चार इंच का पाइप हमने एक सौ दस एम एम का एक पाइप का टुकड़ा लिया है, जिसको शीट को हमें जितने भी ऊपर की ओर करना है वहाँ पे हमें इस तरह से पाइप ले लेना है और पाइप को चारों तरफ हमें इस तरह से गर्म कर लेना है दोस्तों। गर्म करने से क्या होता है, हमारा पाइप थोड़ा नरम हो जाएगा, जो पी ट्रैप मुर्गा है उसमें बिल्कुल फिक्स ही बैठ जाएगा, हमारी लाइन कहीं से लीकेज भी नहीं होगी दोस्तों। इस तरह से देख सकते हैं हमारा जो पाइप है वो बिल्कुल टाइट बैठ चुका है। इससे हमारी दोस्तों शीट की हाइट भी बढ़ चुकी है। अब इससे यहाँ पे हमारी जो शीट की जो गंदगी वगैरह जो पी ट्रैप मुर्गे में दिखती है दोस्तों, हमें ज़्यादा पानी डालना होता है तो वहाँ पे इस तरह से हमें पाइप को लगाते हैं, हमारी जो गंदगी वगैरह है वो भी नीचे की ओर रहेगी, बिल्कुल पी ट्रैप मुर्गे के अंदर रहेगी दोस्तों, हमारी शीट से बिल्कुल बाहर की ओर नहीं दिखेगी। और हमारी शीट की जो हाइट है वो भी ऊँची होने वाली है इस पाइप के टुकड़े से। आप इस तरह शीट को ऊँची भी कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए अब यहाँ पे हम शीट को फिट कर लेते हैं। अब यहाँ पे शीट की ओर नीचे की ओर जितनी भी हमारा जो खाली गैप है वहाँ पे हमें सीमेंट को लगा देना है दोस्तों। वहाँ पे आपको मटेरियल नहीं लगाना है, शीट के नीचे जितनी भी गैप है वहाँ पे आपको सिर्फ सीमेंट ही लगाना है, वरना वजन आप अगर आप इस तरह से मटेरियल को लगाएंगे दोस्तों सिर्फ, तो हमारे शीट के वजन आने पे हल सकती है, इसका लेवल ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास जितनी भी जो सीमेंट है उस शीट के नीचे की ओर आपको बिल्कुल सीमेंट ही लगाना है। जो आई साइड जो काफ़ी गैप दिख रही है वहाँ पर आप इस तरह से कुछ भी मटेरियल वगैरह डाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे डस्ट वगैरह कुछ भी इस तरह से मटेरियल आपके पास जो भी हो वो आप डाल सकते हैं। वहाँ पे आप भले ही सीमेंट नहीं लगाएं, मगर शीट के नीचे जो जितनी भी गैप है वहाँ पे आपको सीमेंट ही लगाना है, आपको इस तरह से मटेरियल वगैरह नहीं लगाना है। देख सकते हैं यहाँ पे हम इसका लेवल करें दोस्तों। आप जब भी इसकी नापती करें तो आपको दोनों कोने बिल्कुल एक लेवल में रखना है, जिससे हमारी शीट कहीं से बाकी नहीं होगी। इस तरह से इसका आपको दोनों कोने भी पीछे की ओर भी नाप लेना है और आगे की ओर भी इस तरह से तो आपको दोनों कोने नाप लेना है, बिल्कुल एक लेवल में होना चाहिए दोस्तों, जिससे हमारी जो शीट का लेवल है वो बिल्कुल सही से रहेगा।
अब यहाँ पे हम इसको एक लेवल टेप से भी इसका मेजर टेप से लेवल टेप से भी इसका लेवल करना है दोस्तों, ताकि हमारी शीट कहीं से बाकी ना हो, उसका लेवल हम आखिरी में करने वाले हैं। और यहाँ पे हम video में भी दोस्तों फ्लश का कनेक्शन भी करने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास जितनी भी नीचे की ओर गैप है, वहाँ पे हम सिर्फ सीमेंट ही लगा रहे हैं दोस्तों। सूखने के बाद हमारी शीट है वो काफ़ी मजबूत होने वाली है। अब यहाँ पे आगे की ओर हमें इसका फ्लश का कनेक्शन करना होगा दोस्तों। यहीं से देख सकते हैं हमारे फ्लश के लिए पाइप गया हुआ है। तो यहाँ पे हमारा जो फ्लश में सामान लगने वाला है कनेक्शन के लिए, हमारे पास एक वाल्व है, फ्लश वाल्व, जो आज हमें कनेक्शन में लगने वाला है दोस्तों। उसके लिए हम यहाँ पे कनेक्शन के लिए एक इंच एम टी लगने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें थ्रेड दिए हुए हैं। थ्रेड पे हमें यहाँ पे कैप्लॉन टेप लगाना होगी दोस्तों, जिससे हमारी लाइन लीकेज नहीं होगी। यहाँ पे हमें कैप्लॉन टेप लगा देना है। यहाँ पे हमारा यू पी वी सी एक इंच के एल्बो है। और जो मेन काम होता है फ्लश के लिए दोस्तों रबर वाशर का, आप जब भी कनेक्शन करें तो रबर वाशर ज़रूर लगाएं इस तरह से, इससे हमारी लाइन बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगी। शीट के पीछे हमें इस तरह से वाशर लगा देना है। ये हमारे पास एक बाई आधा की टी हमें एक नल का कनेक्शन भी देना होगा शीट के लिए। और यहाँ पे हमें एक नल कनेक्शन के लिए एक ब्राश के एल्बो लगने वाली आधा इंच, जिसमें हमारा शीट के लिए टॉयलेट के लिए एक नल लगने वाला है। तो यहाँ पे हमें जो सामान लगने वाला है फ्लश के लिए कनेक्शन के लिए हमने देख लिया। अब यहाँ पे हमें इसका कनेक्शन कर लेना है। सबसे पहले हमें यहाँ पे जो एम टी एस है उसमें यहाँ पे आपको कैप्लॉन टेप लगा देना है। और कैप्लॉन टेप लगाने के बाद इसका हमें फ्लश वाल्व में कनेक्शन करना है। यहाँ पे आपको इसको अच्छे से टाइट कर देना है दोस्तों, क्योंकि हमारी लाइन कई बार यहीं से लीकेज होती है। तो आपको इस तरह से पाइप रिंग पाने से इसको अच्छे से टाइट कर देना। इसी तरह यहाँ पे हमें दोनों तरफ इसका कनेक्शन करना होगा इस एम टी एस से। आपको इसको पाइप रिंग पाने से दोस्तों अच्छे से टाइट कर देना। अब यहाँ पे हमें एक नल का कनेक्शन भी करना है। तो सबसे पहले वाल से पहले हमें एक नल का पॉइंट देना होता है। तो वहाँ पे हमें एक टी लगने वाली एक बाई आधा की, और यहाँ पे एक कनेक्शन की नल के कनेक्शन एक ब्राश के एल्बो लगने वाली है। आप जब भी इस तरह से फिटिंग करें तो सुलेशन लगाने का काफ़ी ध्यान रखें दोस्तों। आप जब भी फिटिंग करें तो क्यों क्योंकि कई बार हमारी जो लाइन लीकेज होती है वो इसी वजह से होती है दोस्तों। कई बार हम क्या करते हैं सुलेशन सही से नहीं लगाते, हमारी लाइन लीकेज होती है तो फर्श हमें फोड़ना पड़ता है। तो आप जब भी इस तरह से plumbing का कोई भी काम करें तो सुलेशन लगाने का काफ़ी ध्यान रखें। अब यहाँ पे एक नल के कनेक्शन के लिए हमें ब्राश की एक एल्बो लगने वाली है, तो यहाँ पे हम इसका कनेक्शन कर ले दोस्तों। अगर इस तरह से आप plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं, toilet seat fitting सीखना चाहते हैं, Nal fitting सीखना चाहते हैं, हाउस वायरिंग या plumbing कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। हमारे चैनल पर आपको इस तरह से plumbing के, इलेक्ट्रिक के, हाउस वायरिंग के, Nal fitting के, toilet seat fitting के और भी काफ़ी video मिलने वाले हैं दोस्तों। अगर आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक नल का कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पे हमारे फ्लश वाल्व का कनेक्शन करना होगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं जो सुलेशन लगा रहे हैं दोस्तों वो पाइप में भी लगा रहे हैं और कनेक्शन के लिए जो टीम है वहाँ पर भी लगा रहे हैं। इससे हमारी लाइन लीकेज नहीं होगी। अब यहाँ पे हमें नीचे कर एक एल्बो लगा के शीट के पीछे की ओर इसका कनेक्शन करना होगा। और हम जो पाइप लेने वाले हैं दोस्तों वो सीट से आपको कम से कम दो इंच से डेढ़ इंच नीचे रखना है, ताकि हमें फर्श वगैरह लगाने में कोई भी दिक्कत ना आए। हम जो सीट लगाते हैं उस समय इस तरह से फ्लश के पाइप को काफ़ी नीचे की ओर रखना होता है दोस्तों, डेढ़ से दो इंच नीचे रखना होता है, क्योंकि यहाँ पे हमारी शीट के लिए अभी फ्लश के कनेक्शन के लिए बाद हमें यहाँ पे फर्श को भी लगाना होगा। इसके लिए हमें यहाँ पे पाइप को थोड़ी नीचे की ओर रखना। अब यहाँ पे हमें दो एल्बो पीछे की ओर भी लगने वाली है, तो यहाँ पे फिर नपती करके इसका कनेक्शन भी कर लेते हैं। अगर आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल पर आपको इस तरह toilet seat fitting के, फ्लश वाल्व कनेक्शन के, Nal fitting के, plumbing के, wall mixer fitting के और भी काफ़ी video मिलने वाले हैं दोस्तों। हम काफ़ी video बना भी चुके हैं और भी काफ़ी video हम बनाने वाले हैं। अगर आप इस तरह से plumbing का कोई भी काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब यहाँ पे आगे की ओर देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे दोस्तों दो एल्बो लग के यहाँ पे पाइप का कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पे इसके कनेक्शन के लिए सबसे जो मेन काम होता है दोस्तों वो रबर वाशर का होता है। आप जब भी इस तरह से फ्लश का कनेक्शन करें तो ये रबर वाशर काफ़ी लगाने का ध्यान रखें दोस्तों। कई बार क्या होता है हमारा प्लम्बर ये वॉल्व ऐसे ही लगा दे जिससे हमारी लाइन लीकेज होती है। तो आप जब भी इस तरह से फ्लश का कनेक्शन करें तो रबर वाशर का लगाने का काफ़ी ध्यान रखें। अब यहाँ पे हमें इसको पाइप को इस एल्बो में बिठा के इस वाश पहले इस वाशर को लगा देना है और लगाने के बाद यहाँ पे हमें इस पाइप को इसके अंदर की ओर लगा देना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा दोस्तों फ्लश वाले का कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमने जो रबर का वाशर लगाया है वहाँ पे हमें सीमेंट को भी लगाना होगा दोस्तों, जिससे हमारी जो सेफ्टी है काफ़ी सेफ्टी होगी पानी रोकने के लिए। तो चलिए हम यहाँ पे समझ लेते हैं हमने फ्लश का कनेक्शन किस तरह किया है। देख सकते हैं यहाँ पे पीछे की हमारी Nal fitting करी, वहाँ से हमने एक हाफ शेट लगा के एक टी लगा के नल का कनेक्शन के दिया है और यहीं पे दो एम टी एच लगा के फ्लश वालों का कनेक्शन किया है। यहाँ पे तीन एल्बो लगा के हमने रबर वाशर के जरिए यहाँ पे पीछे का इसका कनेक्शन किया है, रबर वाशर लगाया दोस्तों। यहाँ पे हमने आज की video में हमने काफ़ी आसान तरीके से बताया किस तरह toilet seat fitting की जाती है दोस्तों। अब सबसे जो मेन काम होता है यहाँ पे इसका लेवल का होता है दोस्तों, तो हमें यहाँ पे इसका लेवल भी करना होगा ताकि हमारी शीट कहीं से बाकी ना हो। आपको इस तरह से दोनों तरफ लेवल पानी रख के लेवल बाल्टी रख के इसका लेवल देख लेना। देख सकते हैं हमारा जो शीट है दोस्तों वो बिल्कुल लेवल में है। अगर आपके पास शीट कहीं से बाकी हो तो आप इस तरह से इसको दबा कर इसको बिल्कुल लेवल में कर लें। अब यहाँ पे जितने भी हमारी जो शीट के नीचे काफ़ी गैप है देख सकते हैं यहाँ पे, वहाँ पे हमें सिर्फ सीमेंट ही लगाना है दोस्तों। आपको कहीं पर भी कोई मटेरियल वगैरह नहीं लगाना है, वरना क्या होगा वज़न आने पे हमारी सीट कहीं से भी कभी भी बाकी हो सकती है, तो आपको और हमारी शीट फूट भी सकती है दोस्तों। अगर आपकी सीट पोली रहेगी नीचे से तो वज़न आने पर आपकी शीट फूट जाएगी, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अब यहाँ पे हमने जो रबर का वाशर लगाया दोस्तों, वहाँ पे हम यहाँ पे सिर्फ सीमेंट ही लगाते हैं, बगैर रेत। हमारे पास जो प्योर सीमेंट है वहाँ पे हम सीमेंट लगाते हैं दोस्तों। कहीं कभी कभार हमारे क्या लाइन कभी लीकेज हो तो हमारी जो सीमेंट से हमारी डबल सेफ्टी रहेगी। तो आज के इस video में हमने काफ़ी आसान तरीके से बताया दोस्तों Indian toilet proper seat fitting किस तरह से की जाती है, किस तरह सीट को फिट किया जाता है, किस तरह पीटे मुर्गे को फिट किया जाता है, किस तरह उसमें फ्लश वालों का कनेक्शन किया जाता है। आज के इस video में हमने काफ़ी आसान तरीके से बताया दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमें यहाँ पे जो सीमेंट लगाई है वो सीट से नीचे की ओर लगाई है ताकि हमें फर्श लगाने में कोई भी परेशानी ना हो। यहाँ पे हमारी सीट कंप्लीट फिटिंग हो चुकी है। अगर आप इस तरह से और भी plumbing के काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।